हेलो यूट्यूब फैमिली, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। आज हम आप लोगों के लिए एक न्यू पैटर्न लेके आए हैं जो आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे।
फ्रेंड्स, ये देखिए, ये हमारी लेडीज़ कार्डिगन, बच्चों की स्वेटर, बच्चों की high neck, pullover, shawl, jacket, muffler, scarf, किसी प्रोजेक्ट पे भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आगे से इस तरह, ये देखिए, और पीछे से इस तरह दिखाई देता है। तो ये हमारे थ्री फंदे की बुनाई है। ये थ्री फंदे थ्री फंदे थ्री फंदे रिपीट होते रहते हैं और एंड में हमने एक वन वन फंदे स्टिच के लिए छोड़े हुए हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएँ कि ये बुनाई आपको कैसी लगती है। ये कुछ हनी बी जैसी बुनाई दिखती है, बहुत सुंदर लगती है। और कैसे बनाते हैं इसको मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। तो फ्रेंड, मैंने ये सत्रह फंदे डाले हुए हैं। ये मेरे थ्री के मल्टीपल फिफ्टीन फंदे हैं और टू फंदे एक्स्ट्रा मैंने रखे हुए हैं। तो ये मेरे सेवनटीन फंदों में मैं ये डिज़ाइन आपको बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, पहले हम ये बुनाई उल्टी साइड से स्टार्ट होती है, तो हम दो सिलाई सीधी उल्टी बना लेंगे। दो सिलाई हम पूरी ऐसे सिंपल सीधी उल्टी बनाएंगे, फिर जाके हमारी जब उल्टी सिलाई आएगी उसमें हम आपको ये बुनाई बताएंगे। ये पूरी सीधी जाएगी। इसके बाद जो दूसरी उल्टी आएगी वो भी उल्टी जाएगी, फिर एक सिलाई और सीधी जाएगी। उसके बाद जब तीसरी सिलाई हमारी उल्टी आएगी उसमें हम ये बुनाई बनाएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड, मैंने ये तीन सिलाई सीधी उल्टी बना दी है और अब इसको हम उल्टी साइड से डिज़ाइन को स्टार्ट करेंगे। तो इसको स्टार्ट करने के लिए हम इसमें रेड कलर की ऊन को ज्वाइन कर देंगे, जो मैंने कर लिया है। और आप पहला फंदा ऐसे ही हम निकाल देंगे। फिर इस वाले रेड धागे को जो हमने ज्वाइन करा है इसको हम पीछे ले जाएंगे इस तरीके से और इसको पीछे ही छोड़ देंगे। वाइट कलर से हम तीन फंदे बनाएंगे उल्टे, एक दो तीन, तीन फंदे हमने उल्टे बना दिए। फिर इस रेड धागे को हम आगे लाएंगे, इस रेड ऊन को अपनी साइड लाके इसको यहीं पे छोड़ देंगे। फिर वाइट से हम एक दो तीन फंदे उल्टे बनाएंगे। फिर इस ऊन को लेंगे, पीछे ले जाएंगे, पीछे छोड़ देंगे। फिर हम फिर तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, एक दो तीन। तीन फंदे उल्टे बनाए। फिर इस धागे को, ये आगे था, इसको अपनी साइड ला के यहाँ पे छोड़ेंगे। फिर वाइट से तीन फंदे बनाएँगे उल्टे, दो, तीन फंदे। अब इस धागे को आगे की साइड छोड़ेंगे, इसको यहाँ पे छोड़ के फिर तीन फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो, तीन। अब इस धागे को अपनी साइड ले आएँगे और एक फंदा उल्टा बना देंगे, ठीक है। ये हमारी उल्टी सिलाई है। अब हमारी सीधी सिलाई आ रही है। सीधी सिलाई में हम क्या करेंगे, ये देखिए फ्रेंड्स, एक फंदा हम बुनेंगे, ठीक है। ये फंदा हमने पहला बुन दिया है। अब ये जो हमारा रेड कलर का धागा है इसको हम आगे लाएंगे। तो इसको आगे लाने के लिए पहले इस वाइट को इधर करेंगे, इससे ऐसे क्रॉस में लेके इसको आगे ले आएंगे और फिर हम तीन फंदे सीधे बना देंगे, एक, दो, तीन। तीन फंदे सीधे बनाए, इसको पीछे को छोड़ दिया, फिर तीन फंदे तीन फंदे सीधे बना दिए, एक, दो, तीन फंदे सीधे बनाए, इस धागे को रेड को अपनी साइड ले आए, फिर इसको यहीं पे छोड़ के वाइट से तीन फंदे सीधे बनाने हैं, एक, दो, तीन। इसको रेड को हम फिर पीछे ले जाएंगे, फिर तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन। फिर इस रेड धागे को ऊन को अपनी साइड लाएंगे, फिर तीन सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, और फिर इसको पीछे ले जाएंगे और एंड में एक फंदा बुनेंगे वाइट से। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी दो सिलाई हो गई है। यहाँ से डिजाइन की हमारी दो सिलाई हो गई है। अब हम तीसरी सिलाई में फिर वैसे ही करेंगे, ठीक है। ये पहला फंदा हम फ्रेंड्स बुनेंगे वाइट से, ठीक है। अब इस रेड धागे को, रेड ऊन को पीछे ले जाएंगे और फिर हम तीन सफ़ेद बुनेंगे, एक, दो, तीन, ठीक है। ये बेस कलर अपना आप जो भी लगाओगे वो बुन, उससे बुनोगे और फिर इस रेड धागे को अपनी साइड लाएंगे, फिर तीन फंदे, एक, दो, तीन फंदे वाइट से बुनेंगे, फिर इस रेड धागे को पीछे ले जाएंगे और तीन फंदे उल्टे फिर बनाएंगे, एक, दो, तीन फंदे उल्टे बना दिए। फिर इस धागे को आगे था ये अपनी साइड लाके यहीं पे छोड़ देंगे और वाइट से तीन फंदे बनाएँगे। एक, दो, तीन फंदे बनाएँगे। फिर इस रेड को आगे छोड़ेंगे और तीन फंदे फिर हम वाइट से बनाएँगे। एक, दो, तीन, ठीक है। और इस धागे को, इस ऊन को फिर अपनी साइड लाके एक फंदा हम उल्टा बना देंगे वाइट से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे कुछ इस तरह दिखने लग जाएगी ये। अब हम क्या करेंगे, इसमें पहला फंदा हम वाइट से बनाएंगे, ठीक है। दूसरा फंदा भी हम वाइट से बनाएंगे। तीसरा फंदा, ये जो हमारे तीन फंदों के बीच में हमने ये धागा ले रखा है, ये ऊन ले रखी है, ये तीन फंदे हैं हमारे, ये वाले तीन फंदे। तो इसमें से पहला फंदा हम बुन देंगे, ठीक है। अब इस सिलाई को यहाँ से इन तीनों के नीचे से ले जाएंगे इस तरीके से, ये इस तरीके से लाना है हमने, और इस वाले फंदे में ऐसे डाल के छोड़ देना है और फिर इसको उठा के इस फंदे से क्रॉस कर देना है। इस फंदे को ऐसे क्रॉस कर दिया और इस फंदे को हम रेड कलर से बुन देंगे इस तरीके से, इसको बुन दिया। फिर फ्रेंड्स हम वाइट से एक, दो, तीन और साथ साथ फ्रेंड्स ये रेड धागा भी आगे ले जाते रहेंगे ताकि हमारे उसमें झोल ना आए। चार, पाँच, बीच में हम पांच फंदे वाइट से बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर ये हमारे जो तीन फंदे थे, ये बीच का फंदा है फ्रेंड्स, ये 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 तीन फंदे थे हमारे, इन फं, जो बीच का फंदा है, इस बीच के फंदे में ही हमको बुनना है। तो ये हमारा वाइट से जाएगा, ये हमारे पांच हो गए हैं। फिर ये यहाँ से नीचे से हम सिलाई डालेंगे इस तरीके से और इस फंदे को इसमें उतार लेंगे। फिर इसको ऐसे करके इधर से निकाल देंगे इस तरीके से। फिर इस फंदे को रेड से बना देंगे, ये इसको रेड से बनाया। फिर वाइट कलर से हम वही पांच फंदे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे बनाए। फिर ये हमारा ये बीच का फंदा है। फिर इस बीच के फंदे में ही हम ऐसे कलर से नीचे से सिलाई डालेंगे, इस फंदे को इसमें उतार लेंगे। फिर इसको इन फंदों, ये जो वाइट फंदा हमारा था उसमें से ऐसे निकाल लेंगे इधर को, ये इस तरीके से।
ये निकाल दिया है एक फंदा हमने और इसको हम रेड से बुन देंगे। इस तरीके से ये रेड से बुन दिया है और फिर ये दो वाइट से बुने जाएँगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये दोनों वाइट से बुन दिए, ये ये बुनाई दिखने लग जाती है। अब हम ये उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बना देंगे वाइट से। ठीक है फ्रेंड्स, ये एक, दो, तीन, जो रेड था वो भी ये हमारी पूरी वाइट से बुन जाएगी। तो फ्रेंड्स बहुत सुंदर लगती है, बॉयज़ के लिए बनाओ स्वेटर और उसमें पूरी पूरी स्वेटर में इसको डाल दो, स्वेटर का लुक ही बहुत सुंदर लगता है। तो ये पूरी सिलाई हमने उल्टी बना दी है। अब हमारी सीधी सिलाई आ रही है। तो इस सीधी सिलाई में हम इसको भी पूरा सीधा बनाएँगे क्योंकि ये बुनाई उल्टी साइड से ही स्टार्ट होती है। तो ये अब सीधी सिलाई आ रही है, इसको भी हम सीधा बना देंगे। तो फ्रेंड्स मैंने तो ये सीधा बना के जो उल्टी सिलाई आ रही है उसमें फिर बुनाई डाली है। पर फ्रेंड्स अगर आपको छः सिलाई भी बनानी है तो आप छः बनाओ। मैंने तो कुल दो सिलाई बनाई हुई है, दो के बाद डिजाइन डाला हुआ है। अगर इसमें आप छः भी बना सकते हो, चार भी बना सकते हो। ये प्लेन, ये पूरी वाइट चली गई। ठीक है, अब अगर आप यहाँ पे छः सिलाई बनाते हो तो यहाँ पे आपकी जगह काफ़ी बच जाएगी, ये चीज़ दूर हो जाएगी। अगर आपको कम बनाना है तो मैंने तो ये दो सिलाई बनाई हुई है तो मेरा ये डिज़ाइन पास पास दिख रहा है, बस यही अंतर है फ्रेंड्स। ठीक है, तो ये देखिए, ये देखो, ये इस तरह हुआ। अब हम इसमें अभी तो हमने यहाँ एक फंदा बुन के, यहाँ पे एक फंदा बुना था शुरू में और डिजाइन डाला था। अब हम क्या करेंगे, तीन फंदे वाइट से बुनेंगे। एक, दो, तीन फंदे हम वाइट से बुन देंगे। अब इस धागे को तीन नहीं फ्रेंड्स, चार फंदे, एक शुरू का भी था, इस धागे को हम आगे डाल देंगे इधर को, इस वाली ऊन को, रेड ऊन को। फिर तीन फंदे वाइट से बुनेंगे। शुरू में चार फंदे इसलिए क्योंकि ये शुरू का फंदा भी था। तो ये एक, दो, तीन, ठीक है, ये तीन बुने। फिर इस धागे को अपनी साइड ले आना है। फिर तीन उल्टे फिर बनाने हैं, एक, दो, तीन। फिर इस धागे को अपनी साइड से पीछे साइड ले जाना है, फिर तीन उल्टे बनाने हैं। वही जैसे मैंने नीचे करा था फर्स्ट में, वैसे ही करना है, पर अब चेंज कर देना है। पहले मैंने दूसरी जगह बनाया था, अब मैं दूसरी जगह बना रही हूँ। अभी आपको बताती हूँ। एक, दो, तीन, ये हो गया। ये धागा आगे जाएगा और एक उल्टा बन जाएगा, ये इस तरीके से। तो फ्रेंड्स अभी मैंने इस जगह बनाया था यहाँ पे फर्स्ट में, अब हम यहाँ इसके बीच में आ रहा है। जैसे ये पहले हमने यहाँ पे बनाया तो ये इसके बीच में आया, ऐसे ही ये क्रॉस में आएगा, ठीक है। ये देखिए पहले हमारे यहाँ पे तीन बने, अब हमारे यहाँ पे दो बन रहे हैं। बनेंगे इसी तरह, डिजाइन इसी तरह ही पड़ेगा, ठीक है। अब पहला हम सीधा बनाएंगे, ठीक है, दूसरा सीधा, तीसरा सीधा, चौथा सीधा। अब यहाँ से हमारी ये ऊन आगे आएगी, रेड वाली ऐसे आगे आ गई। फिर हम एक सीधा, दो सीधा, तीन सीधा बनाएंगे, ठीक है। फिर इस ऊन को पीछे ले जाएंगे, फिर एक सीधा, दो सीधा, तीन सीधा, इस ऊन को आगे लाएंगे, रेड वाली को अपनी साइड, ठीक है, ऐसे। फिर वही एक, दो, तीन सीधे बुनेंगे, इसको फिर पीछे ले जाएंगे, फिर तीन सीधे, लास्ट के हमारे चार सीधे आ जाएंगे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए फ्रेंड, ये दो बार हो गया है, एक बार हम इसको और करेंगे। ये एक फंदा बुनना है, एक, दो, तीन, चार। फिर इस धागे को पीछे ले जाएंगे रेड कलर को, फिर तीन उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन उल्टे बनाए। फिर इस पीछे जो रेड धागा हम ले गए थे पीछे, उसको आगे अपनी साइड ला के छोड़ देना है। फिर वाइट से तीन फंदे बनाने हैं, एक, दो, तीन। फिर इस रेड धागे को आगे ले जाना है। फिर हमको वाइट से तीन फंदे उल्टे बनाने हैं, एक, दो, तीन, ठीक है। ये देखिए ये इस तरह से दिखने लग जाता है। फिर इस धागे को अपनी साइड लाके इधर छोड़ देंगे और तीन फंदे वाइट से बनाएंगे, एक, दो, तीन, ये लास्ट का फंदा चार। लास्ट में चार फंदे होंगे क्योंकि एक शुरू का फंदा था। तो ये देखिए ये फिर हमारे तीन लाइन जैसी दिखने लग गई हैं, जैसे हमने यहाँ पे दिख रही थी। अब इसको हमने बंद करना है फ्रेंड्स। अब क्या करना है, पहला फंदा वाइट से बनाना है, एक, दो, तीन, चार। और ये जो तीन फंदों में हमने ये ऊन फेरी हुई है, इसका एक फंदा इसका बुन लेंगे, पाँच हो गए। अब हम इस बीच वाले फंदे में इस तरह डालेंगे सिलाई को, इसमें ये वाला फंदा उतार लेंगे। फिर इस तीनों तीनों धागों को, तीनों ऊन को इस तरह से पीछे को डाल देंगे और इसको रेड से बुन लेंगे, इसको रेड से बुनेंगे। फिर रेड छोड़ के हम एक, दो, तीन, ये रेड धागे को भी साथ में आगे ले जाना है, चार, पाँच, पाँच फंदे वाइट बनाए। फिर ये हमारा बीच का फंदा है, इसमें हमने यहीं से ऐसे सिलाई डालनी है, इसको सिलाई में उतार लेना है। फिर इन तीनों को इस सिलाई से इधर निकाल के, इस वाले फंदे से, वाइट फंदे से पीछे निकाल के इसको रेड से बना लेना है इस तरीके से। और फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे वाइट से बन गए। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये कुछ इस तरीके से दिखने लग जाती है बुनाई। देखिए पहले हमने तीन बनाए, उसके बाद दो, फिर हमारे यहाँ से अगली बार फिर तीन आएंगे। अब यहाँ पे बनेगा, एक यहाँ बनेगा, एक यहाँ बनेगा और एक यहाँ बनेगा, ठीक है। तो ये ऐसे ही क्रॉस में बनेंगे। आप कितने भी बड़े प्रोजेक्ट में इसको डालो, इसी तरह डालना। फिर थ्री के मल्टीपल फंदे डाल के उसमें टू फंदे एक्स्ट्रा रखने हैं साइड के लिए। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये ऐसे दिखती है। और आपको कैसी लगी ये बुनाई मुझे बताना और कमेंट करके बताना ज़रूर से, ठीक है। Thank you. बन के ये कुछ इस तरह दिखेगी। Thank you.